हेलो स्टूडेंट्स, आज हम समझेंगे कि ये लायबिलिटीज का मतलब क्या होता है, कितने टाइप्स की लायबिलिटी होती है। फिर लायबिलिटीज समझने के पहले मैं आपको एक बार बैलेंस शीट दिखा देता हूं। बैलेंस शीट कुछ ऐसे दिखती है, उसमें दो हेडिंग्स होती हैं, लेफ्ट एंड राइट। राइट में क्या होते हैं, एसेट्स होते हैं, और लेफ्ट में क्या होते हैं, लायबिलिटी। और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे लायबिलिटीज होती क्या है। तो देखो लायबिलिटीज होती क्या है, लायबिलिटीज होती है any amount paid by the business, payable by the business to the other is called liability. मतलब अगर मुझे किसी को पैसा पे करना है तो वो लायबिलिटी होती है। अगर सपोज करो मैंने बैंक से लोन लिया दो लाख का, तो मुझे बैंक को पे करना पड़ेगा ना। मैंने कोई सामान खरीदा दुकान से और उसको पे नहीं किया, मैंने कहा मैं पे तेरे को दस दिन बाद कर दूंगा, तो मेरी वो लायबिलिटी हो गई। मतलब मुझे उसको पे करना है। मैंने किसी से लोन लिया तो मुझे उसको पे करना है, तो उसको मैं बोलता हूं लायबिलिटीज बोलता हूं। तो लायबिलिटीज जो होती है ना वो दो टाइप की होती है, एक होती है इंटरनल लायबिलिटी, एक होती है एक्सटर्नल लायबिलिटी। मैं अभी आपको बताता हूं। See there are liabilities of two type, internal और एक्सटर्नल। सर ये इंटरनल और एक्सटर्नल का मतलब बताओ। सुनो सुनो, सपोज करो सिंपल सा मैं एग्जांपल लेता हूं। एक पर्सन है अमित, उसने बिजनेस स्टार्ट किया रिलायबल पेन लिमिटेड, वो उसका हंड्रेड परसेंट मालिक है। अमित ने बिजनेस स्टार्ट किया रिलायबल पेन लिमिटेड और वो उसका कितना मालिक है, हंड्रेड परसेंट। तो ये क्या हो गया, ये हो गया मेरा ओनर, मेरा मालिक हो गया। तो अब आप अकाउंटिंग किसकी कर रहे हो, रिलायबल पेन की। उसने कितने रुपए इन्वेस्ट किए बिजनेस में, पांच लाख रुपए। तो रिलायबल पेन लिमिटेड, सोचो मैं हूं रिलायबल पेन लिमिटेड, अमित ने मुझे पांच लाख रुपए दिए, तो अब कल मैं बिजनेस मेरा बंद होता है तो मुझे वापस अमित को पांच लाख देने पड़ेंगे। हाँ, क्योंकि अमित कौन है, मेरा मालिक। तो जो भी मैं मालिक को मुझे पैसे देने होते हैं, ओनर को जो मुझे पैसे देने होते हैं, उसको मैं बोलता हूं इंटरनल लायबिलिटी। इंटरनल, अंदर का आदमी है भैया, ये मालिक है मेरा। तो मैं अगर रिलायबल पेन लिमिटेड की अकाउंटिंग कर रहा हूं तो जो भी पैसा मुझे अमित को देना है, मेरे ओनर को देना है, मेरे मालिक को देना है, उसको मैं बोलता हूं इंटरनल लायबिलिटी। तो सर एक्सटर्नल कौन सी हो गई? सपोज करो रिलायबल, मैं हूं रिलायबल पेन लिमिटेड और मैंने एक H D F C bank से लोन लिया। मैंने लोन लिया, कितने का लोन लिया, दो लाख का लोन लिया। किससे लोन लिया सर, मैंने H D F C bank से लोन लिया। तो अब मेरे पास कितने रुपए आ गए, पांच लाख अमित ने दिए, दो लाख मुझे बैंक ने दिए। तो पांच लाख तो मुझे मेरे मालिक को देना है, ओनर को देना है, वो हो गए इंटरनल। और दो लाख मुझे किसको देना है, मुझे बैंक को देना है, तो वो हो गई एक्सटर्नल, वो बाहर का आदमी हो गया। इंटरनल में सिर्फ ओनर आता है और कोई नहीं आता, एम्प्लॉय भी नहीं आता, कंपनी का मालिक, जिसका फायदा या नुकसान। कल ये बिजनेस एक करोड़ कमाएगी तो किसका फायदा, अमित का। कल ये बिजनेस का नुकसान करेगी तो किसका नुकसान, कंपनी के मालिक का।
पर अगर मैंने मैं हूं बिजनेस, मैंने एक करोड़ कमाए तो मैं H D F C bank को एक करोड़ रुपए नहीं दूंगा, मैं तो उसको इंटरेस्ट दूंगा। तो मालिक कौन होता है जिसका फायदा है नुकसान, तो मालिक के प्रति लायबिलिटी इंटरनल लायबिलिटी, और अगर मुझे किसी और को देना है तो वो एक्सटर्नल। मैं पेन बनाता हूं, पेन के लिए मैंने प्लास्टिक खरीदा और प्लास्टिक मैंने मुंबई से खरीदा और मैंने दो मैंने मैंने तीन लाख का पेन ले लिया। अब तीन लाख में से मैंने बोला मेरे पास मात्र पचास हजार रुपये हैं, तो मैंने उसको पचास हजार रुपये दे दिए। तो उसने कहा भाई तूने तीन लाख का माल लिया है, पचास हजार रुपये और दे, नहीं पचास हजार रुपये दे दिए, ढाई लाख और दे, टू पॉइंट फाइव लाख। मैंने कहा अभी पैसे नहीं है, बाद में दे दूंगा। तो जब मैं उसको बाद में पैसे देने वाला हूं वो मेरी liability. Internal external, external बाहर का आदमी है भाई साहब, बाहर का है, मेरा मालिक, मैंने मालिक से कुछ नहीं लिए, मैंने किससे लिए, दूसरे से लिए, तो वो एक्सटर्नल लायबिलिटी हो गई है। क्लियर है? तो अगर मैं बैलेंस शीट दिखाऊं तो लायबिलिटी साइड में देखो दो हेडिंग आ गई, एक हो गई इंटरनल, एक हो गई एक्सटर्नल। इंटरनल जो मुझे मालिक को देनी है, जिसको मैं कैपिटल भी बोलता हूं, इंटरनल लायबिलिटी भी बोलता हूं, ओनर्स इक्विटी भी बोलता हूं, और दूसरा हो गया एक्सटर्नल लायबिलिटी जो मुझे किसी और को देनी है, थर्ड पर्सन को, मालिक को नहीं, किसी और को देनी है, आउटसाइडर्स, इसको मैं बोलता हूं एक्सटर्नल। अब एक्सटर्नल भी दो टाइप के होते हैं, यहां तक तो आपको समझ में आ गया। चलो, तो इंटरनल एक्सटर्नल, एक्सटर्नल दो टाइप के होंगे, current liability and non current liability. Internal liability मैं आपको समझा चुका हूं, अब एक्सटर्नल लायबिलिटी समझाता हूं। एक्सटर्नल लायबिलिटी समझा चुका हूं किसको, जो मैं आउटसाइडर्स को देता हूं वो एक्सटर्नल। मैंने मैंने मेरे एम्प्लॉय को हायर किया, उसकी सैलरी है छह लाख रुपए, मैंने उसको पांच लाख ही पे किए, तो एक लाख रुपए मुझे उसको देने हैं ना। क्या वो मेरे यहाँ पे फ्री में काम कर रहा है क्या? नहीं, वो मेरे वो मुझे उसको एक लाख रुपए देने पड़ेंगे। अगर मुझे किसी को एक लाख रुपए देने हैं तो वो मेरी लायबिलिटी है, वो मेरा आउटसाइडर है। सर एम्प्लॉय तो इंटरनल है, वो कंपनी के अंदर काम करता है, अंदर और बाहर की बात नहीं हो रही है, मालिक और नॉन मालिक की बात हो रही है, ओनर एंड नॉन ओनर की बात हो रही है। एम्प्लॉय मेरे बिजनेस का ओनर नहीं है, उसको तो मैं सिर्फ सैलरी देता हूं, और मैंने सैलरी कितनी दी उसको, छह लाख में पांच लाख दी, एक लाख बाद में दूंगा, एक्सटर्नल लायबिलिटी हो गई है। क्लियर है? क्रेडिटर्स हो गए, लोन फ्रॉम बैंक हो गया, सैलरी आउटस्टैंडिंग हो गया, ये मैं आपको तीनों एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब एक्सटर्नल लायबिलिटी कितने टाइप की होती है? दो, current and non current. For एक करंट क्या होता है, नॉन करंट क्या होता है? पहले मैं नॉन करंट को डिस्कस करता हूं। नॉन करंट लायबिलिटी वो लायबिलिटी होती है जो मुझे एक साल के बाद पे करनी है। एक साल के बाद अगर आज की बैलेंस शीट बना रहा हूं तो मुझे कोई पैसा उस किसी इंसान को एक साल के बाद देना है। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक लोन लिया, क्या लिया? लोन लिया। कितने का लोन लिया? दस लाख का लोन लिया H D F C bank से।
H D F C bank से मैंने बोला मुझे दस लाख की अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, उसने मुझे दे दिया दस लाख, और उसने बोला दीपक तेरे चार इंस्टॉलमेंट है। कितने इंस्टॉलमेंट है? चार। देखो हर साल दो दो लाख, हर सॉरी पांच इंस्टॉलमेंट है, हर साल देखो दो दो लाख रुपए देने हैं। पहले साल में, दूसरे साल में, तीसरे साल में, चौथे साल में, पांचवें साल में दो लाख, दो लाख, दो लाख, दो लाख, दो लाख। तो अब आप खुद ही सोचो, आज मैं बैलेंस शीट बना रहा हूं, आज की डेट पे जिस दिन मैंने लोन लिया, अगले एक साल मुझे कितना पे करना है H D F C bank को? सर दो लाख, क्योंकि पहले साल में उसने मुझे कहा कि दो लाख वापस लौटा दो। दस लाख का लोन दिया, मैंने कहा मैं तेरे को हर महीने हर हर साल दो दो लाख दूंगा, हर साल दो दो लाख, ई एम आई मंथली नहीं ईयरली दो दो लाख रुपए दूंगा। तो पहले साल में मुझे दो लाख रुपए देने हैं, तो पहले साल दो लाख, पहले साल के बाद अगले बारह महीने के बाद कितना देना है सर? आठ लाख रुपए। तो ये जो आठ लाख हो गए ना, ये इस डेट पे लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी हो गई है, नॉन करंट लाइबिलिटी, जो मुझे बारह महीने के बाद देनी है, बारह महीने के बाद देनी है। और जो भी लाइबिलिटी बारह महीने के अंदर देनी है वो होती है करंट लाइबिलिटी। करंट मतलब अभी के अभी देनी है, अगले बारह महीने के अंदर। क्लियर है? नॉन करंट वो जो बारह महीने के बाद देनी है। मैंने दस लाख का लोन लिया, दो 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 की पांच इंस्टॉलमेंट है, अगले एक साल में दो लाख देना है, तो ये जो दो लाख है ये मेरा बन गया करंट लाइबिलिटी, और अगला जो जो चार साल है वो मेरा बन गया नॉन करंट लाइबिलिटी, क्योंकि वो मुझे बारह महीने के बाद देनी है। अगले साल जब बैलेंस शीट बनाऊंगा तो खुद सोचो, दस लाख रुपए मैंने लोन लिया था, दो लाख पे कर चुका हूं, अब आठ लाख रुपए ही मुझे देने हैं। अब अगले साल आठ लाख में से अगले एक साल में दो लाख और देने हैं, तो दो लाख करंट फिर छह लाख नॉन करंट हो जाएगी। क्लियर है? तो करंट नॉन करंट का मतलब क्या है? करंट का मतलब है refer to those liability which are payable after a period of more than a year is called and current liability. जो आज जिस दिन आप बैलेंस शीट बना रहे हो उसके अगले बारह महीने के अंदर जो पे करना होगा वो करंट, और जो नहीं पे करना बारह महीने के बाद तो वो नॉन करंट। मैंने किसी से लोन लिया, मैंने कहा मैं तेरे को एक साल दूंगा, दस साल बाद दूंगा, अरे भाई दस साल बाद दूंगा, इसका मतलब है वो नॉन करंट ही है। मैंने फिर एक करोड़ का लोन लिया, मैंने कहा तेरे को दस साल बाद एक साथ दूंगा, तो वो नॉन करंट हो गई, बारह महीने के बाद पे करनी है। Long term liability and debenture, debenture जो मैं लेता हूं, जो अभी आपको नहीं पढ़ाऊंगा, जो डिबेंचर चैप्टर बताऊंगा। डिबेंचर जब मैं जो कंपनी जब लोगों से उधार लेती है पैसा तो नॉर्मली वो लॉन्ग टर्म होती है, तो debenture by default long term ही होता है, एक दो साल के लिए नहीं, एक साल के लिए नहीं लेते, पांच दस साल के लिए लेते हैं। क्लियर है? What is current liability? जो मुझे एक साल के अंदर पे करनी है, विद इन वन ईयर। और कौन कौन सी लाइबिलिटी होती है? क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब क्या होते हैं?
जब मैं किसी से सामान खरीदता हूं, मैं पेन बनाता हूं, पेन बनाता हूं, पेन बनाने के लिए मुझे प्लास्टिक चाहिए, मुझे इंक चाहिए। मैंने प्लास्टिक मैंने मुंबई से खरीदा, मैंने कहा मुझे प्लास्टिक दे दे एक लाख रुपए का, और उसने कहा यार ये ले तेरे को प्लास्टिक देता हूं एक लाख रुपए का। मैंने उसने कहा पेमेंट दे, मैंने कहा मेरे पास बीस हजार रुपये ही है, तो मैंने बीस हजार दे दिए। वो बोलता है बाकी के एट्टी थाउजेंड, बाकी के एट्टी थाउजेंड, मैंने कहा मेरे पास अभी नहीं है, तो उसने कहा बाद में दे देना। ये हमेशा करंट लाइबिलिटी होगा। क्यों सर ये करंट क्यों होगा? ये भी तो नॉन करंट हो सकता है, साल भर के बाद भी तो दे सकते हैं। नहीं, नॉर्मली क्या होता है, जब मैं कोई सामान किसी से खरीदता हूं तो मैं उसको पेमेंट दो दिन, दस दिन, दो महीने, तीन महीने, साल भर के बाद तो अब मैं उसको नहीं अटकाऊंगा। मेरा इंटेंशन हमेशा मैटर करता है। मेरा इंटेंशन है कि अगर मैं किसी से सामान खरीदूं तो उसको दो दिन, दस दिन, दो तीन महीने में उसको पेमेंट कर दूंगा, मैं उसको दो साल बाद थोड़ी पेमेंट करूंगा। एक्चुअल में क्या हुआ वो अपने को नहीं देखना। जिस दिन बैलेंस शीट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिस दिन बैलेंस शीट बना रहे हैं ना उस दिन आपको देखना है कि दो महीने एक साल के अंदर कितना पेमेंट हम करने वाले हैं, हमारा इंटेंशन कितना है। हमारा इंटेंशन है कि एक साल में मैं मैं उसको पेमेंट करने वाला हूं तो मेरी करंट। अगर मेरा इंटेंशन है नहीं भैया मैं एक साल तक पेमेंट नहीं करूंगा तो वो नॉन करंट हो जाएगी। क्लियर है? तो क्रेडिटर हमेशा नॉन करंट ही और करंट ही होता है। शॉर्ट टर्म लोन, मैंने दोस्त से लोन लिया बीस हजार रुपए का, मैंने कहा मैं मैं मैं, मैं तेरे को दो चार महीने में लौटा दूंगा, शॉर्ट टर्म है, बारह महीने के अंदर पेमेंट करना है, शॉर्ट टर्म है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, मैंने एक एम्प्लॉय को सैलरी छह लाख पे हायर की और मैंने उसको कहा भाई तेरे को छह लाख रुपए साल के दूंगा, पूरे साल काम किया, मैंने उसको पांच लाख ही दिए, एक लाख दिए नहीं, तो फिर एक लाख आप कब देने वाले हो? मेरा इंटेंशन है अगले एक साल में देना है, भाई साहब मुझे उसको देना पड़ेगा। उसको मैं ये तो नहीं बोलूंगा मैं तेरे को दो साल बाद दूंगा, तीन साल बाद दूंगा, एक साल के अंदर देना पड़ेगा, मेरी लाइबिलिटी है, तो वो मेरी करंट लाइबिलिटी है, मुझे उसको इमीडिएट देना है एक्चुअली, तो वो अगले बारह महीने में देना है, तो वो करंट लाइबिलिटी बन गया। क्लियर है? तो यहां मैं आपको बता चुका हूं what is current and non current. Question question करें क्या? Are you guys ready? Ready हो तो नीचे कमेंट पे लिखो यस। चलो देखते हैं क्रेडिटर करंट है या नॉन करंट है, कैपिटल है। So creditor are always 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 current, creditor are always current हमेशा। Debenture, debenture by default non current होता है because वो लॉन्ग टर्म के लिए ही लेता हूं मैं, तो नॉन करंट। सैलरी पेबल, मुझे किसी को सैलरी पे करनी है, नहीं पे की, वो क्या होगा, करंट ही होगा ना, मुझे अभी तो इमीडिएट पे करनी पड़ेगी ना, उसको बारह महीने तक थोड़ी लटका हुआ कैसे वो अपना घर चलाएगा, तो always current. Loan payable after one year, एक साल के बाद पे करना है, बहुत ईजी है सर, नॉन करंट। लोन जो मुझे एक साल के अंदर पे करना है, करंट। सर ऐसी क्या बात कर दी। ओनर का कैपिटल, वो कैपिटल में जाएगा, वो मेरा इंटरनल लायबिलिटी है, वो मेरी एक्सटर्नल नहीं है, इंटरनल लायबिलिटी है, because owner ने बिजनेस में पैसा डाला तो वो मेरे ओनर को मुझे देना है। क्लियर है, समझ में आया लायबिलिटी? तो लायबिलिटी टू टाइप, एक्सटर्नल और इंटरनल। फटाफट अपन अपन बैलेंस शीट देखते हैं। बैलेंस शीट में क्या है, इंटरनल, एक्सटर्नल। इंटरनल में ओनर के लिए और एक्सटर्नल में नॉन ओनर जो मेरे आउटसाइडर्स हैं, ये अपना नॉन करंट और करंट। करंट जो एक साल के अंदर पे करनी है, नॉन करंट जो हमने एक साल के बाद पे करनी है, ठीक है। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना, नहीं अच्छा लगा हो तो डिसलाइक कर देना, पर दोनों में कुछ करना। एंड यस, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दो, अपने स्कूल में अपने फ्रेंड्स को सबको शेयर कर दो about the account funda. And yes, मेरा ग्रुप ज्वाइन कर देना, क्लास इलेवेंथ का टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन कर देना, नीचे लिंक दिया हुआ है। व्हाट्सएप ग्रुप है, ज्वाइन कर देना, क्लास इलेवेंथ का ग्रुप है, आप इसमें मुझे व्हाट्सएप करो, मैं आपको ग्रुप में ज्वाइन करा दूंगा। Accounts Funda ऐप भी है जहां पे मेरा पूरा कोर्स अवेलेबल है इलेवेंथ ट्वेल्थ का, वो भी आप डाउनलोड कर लेना। Account funda app Google Play Store पे भी और एप्पल पे भी है, नीचे सब दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, डाउनलोड कर देना। And like share and subscribe तो आप कर ही लेना अगर आए हो तो, ठीक है। So thank you very much. अब हम नेक्स्ट लेक्चर मिलेंगे with a very new concept. Thank you very much, have a very nice day.